नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सबका Special Living Vlog में। मैं हूं आपके दोस्त पूजा, स्वागत करती हूं एक बार फिर से नए वीडियो में। तो दोस्तों कैसे आप सब, उम्मीद करती हूँ सभी अच्छे होंगे और मैं यहाँ पर ठीक हूँ। आप लोगों को लग रहा होगा ना कि एक ही कपड़े पहन के कभी एक टी शर्ट और ये और ये, तो माइंड मत कीजिए। एक्चुअली मेरे पास ये कपड़े हैं और बस वो जो सूट है वो सूट भी एक ही है। हाल ही में ये जो स, मतलब पिछले सैटरडे गया तब मैंने एक सस्ती सी आ, मतलब चार मीटर का कपड़ा खरीदा है, तो उसे सिमाऊंगी जब पैसा होगा तब। और इनके अलावा जो भी आप लोग देख रहे हैं एक दो कपड़े में पहनती हूँ, यही है मेरे पास में। तो इस वजह से देखिए माइंड में मत लीजिए, इंसान के पास जैसा जुगाड़ होता है वैसा ही एडजस्ट करना पड़ता है। और अभी तो फिर इसके पापा मतलब चले गए हैं, अब तो पता नहीं कितने साल में कपड़ा शरीर में चढ़ेगा कि नहीं चढ़ेगा। और वैसे मैंने पिछले पाँच साल हो गए हैं, पाँच साल के अंदर मुझे कभी इसके पापा ने एक भी कपड़े नहीं खरीद के दिया। तो मैंने भी कभी माइंड इसलिए नहीं किया कि यार कपड़े पहन के क्या करना है, पति साथ में रहे, बच्चा खुश रहे, बस दुनिया में थोड़ा सा इज्जत की रोटी खा ले और क्या चाहिए। लेकिन वो कहते हैं ना कि लड़की जब पैदा होते हैं ना तो तभी से उसकी किस्मत में जो लिखना होता है भगवान लिख कर ही भेज देता है। जब बाप के घर बेटी पैदा हुई तो बाप परेशान हो गए। चार पाँच साल की थी तब मेरी मम्मी पापा के बीच में जैसे मैं पैदा हो गई थी तभी झगड़ा हो गया था, क्योंकि बेटी पैदा हो गई और उनके वंश को चलाने वाला कोई नहीं है। अभी तो मेरे पापा इस दुनिया में नहीं है। तो जब मैं सोचा कि मेरी माँ के साथ जो एक्सीडेंट हुआ शायद मेरे साथ ना हो, यही सोचकर मैं इतने सालों तक निभा रही थी। लेकिन क्या करें, जो किस्मत में होना होता है ना वही होता है। मैं तो निभा रही थी, लेकिन देखिए जिस चीज़ की बचने के लिए मैंने ये सब कुछ सहा, आज इतने सालों तक सहती रही और वही मेरे साथ हुआ। और मेरे पति को सब कुछ पता है, मेरे घर का कंडीशन या जो भी रिलेशन, और इनकी फैमिली भी, मेरे पति की जो फैमिली है वो लोग एग्री थे, किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं था। फैमिली में आना जाना, त्योहार, मेरे ससुराल में, मतलब किसी भी तरह से कोई दिक्कत नहीं था। लेकिन वो कहता है ना अगर किस्मत में ही मतलब फूटी हुई लिखी है तो इसमें कौन क्या कर सकते हैं। और मेरा पति ही मतलब खोटा निकल गया, उनके परिवार से कोई शिकवा नहीं है, कोई शिकायत नहीं है। परिवार में छोटे मोटे झगड़ा तो सभी के होते ही है खैर, लेकिन मेरा पति ही खोटा निकल गया। परिवार सब कुछ सही होने के बाद मेरी माँ बाप ने उनको इतना दहेज दिया जितना कि उनके मेरे पति और चार भाई है, उनको तीनों भाइयों को इतना दहेज नहीं मिला होगा जितना कि मेरे पति को मिला है। मेरे पीयर वालों ने दिया है, क्या नहीं दिया है, फ्रिज दिया है, टीवी दिया है, बर्तन दिए, कपड़े दिए, सिलेंडर दिए और पैसे दिए, मतलब चार पाँच लाख रुपए दिए मेरे माँ ने, जो भी उनका जमा पूंजी था सब कुछ लुटा दिया उन्होंने।
एक बाइक दिया है, और भी बहुत कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब दिया है उनको। उसके बावजूद भी है ना, वो कहते हैं ना, सुख की रोटी किसी को हजम नहीं होती तो वही बात है। भगवान की दया से ना, देखिए, मेरे दो बेटा हैं और मतलब कोई दिक्कत नहीं है, आराम से कमाओ एक मतलब जो एक सिंपल फैमिली होता है ना, गरीब फैमिली, उनके लिए इतना काफ़ी होता है कि हाँ दो बच्चा है, जो लड़का है, शादी का कोई टेंशन नहीं है, आराम से कमाओ और अब बच्चा साल भर का या दो साल बाद में मैं कमाने लग जाती, अगर वो रहते तो मेरे साथ में। तो दोनों जने कमाते हैं तो एक का सेविंग हो जाती, एक जने का लग जाता। लेकिन क्या करें, उनको जाना था वो चले गए, अब तो मुझे अभी कमाना पड़ेगा। लेकिन ये है कि आ, कहने का मतलब ये है कि देखिए किसी भी तरह से फैमिली में कोई दिक्कत ही नहीं था, लेकिन उनको सुख की फैमिली अच्छा नहीं लगा, उनको रेडीमेड बच्चा मिल गया, जो कि जिनके साथ रह रहा है उनका चौबीस साल का बेटा है तो उनको कमा के दे रहा है। और भगवान ना जाने उनका मकान बगाना का तो मुझे पता नहीं है, लेकिन उस औरत का पता है कि हाँ उसका बेटा है, बेटी है, क्योंकि उनके पड़ोस में जो रहते हैं ना वो ऐसा कहते हैं। तो दोस्तों एक इंसान को आ, मतलब क्या करना चाहिए, एक औरत को क्या करना चाहिए? बाप के घर रहे तो बेटी पैदा हो गई तो उन्होंने त्याग कर दिया, पति के घर में रहे कुछ भी नहीं किया तो भी गलत इल्ज़ाम लगा दिया। पता है महिला आयोग जो होता है ना, वहाँ पे एक तरह से देवता की तरह ही होता है, ऊपर तो ऊपर बाले जोड़ी बना देता है, लेकिन नीचे वो लोग मीटिंग कराते हैं, बात कराते हैं, समझाते हैं। उन्होंने समझाया, हम दोनों को मीटिंग करवा दिया, अच्छे से बातचीत किया, लेकिन फिर भी उन्होंने वहाँ पे बोल दिया कि मेरी है ना बॉयफ्रेंड है और मैं रात को साढ़े ग्यारह बजे बुलाती हूँ उनको। तो काश उस बात को है ना महिला आयोग ऐसा होता कि उस बात को प्रूफ करने के लिए कहता, तब मतलब मुझे अच्छा लगता, शांति मिलती। सबसे बड़ा बुरा तो है ना मुझे तब लगता है जब बच्चे है ना पापा को याद करते हैं। और अभी तो थोड़ा सा ठीक है, ये खेल रहा है। दो तीन दिन से ना बहुत ज़्यादा बीमार हो रहा था, रात को सोता नहीं था, सारे सारे रात लेके बैठी रहती और दिन में दिन में भी नहीं उतरता था, दिन में भी इनको लेके रहना पड़ता। आज थोड़ा सा खेल रहा है, आज दवाई का तीसरा दिन है तो कल सुबह चलूँगी इनको लेके। तो दोस्तों प्यार करे, लव मैरिज या अरेंज मैरिज में कोई फ़र्क नहीं होता, ठीक है। मेरी माँ की अरेंज मैरिज हुई थी, उनके पिताजी बहुत ही अच्छे खासे घर के थे, लेकिन फिर भी उनका किस्मत ऐसा हुआ। और देखिए जिस डर की वजह से मेरी माँ ने इतना पैसा, इतना जो भी है लुटा दिया ताकि बेटी खुश रहे, और आखिरकार बेटी की किस्मत में भी वही हुई। तो सोचिए इंसान कुछ तो किस्मत के आगे अपनी बस नहीं चलती और कुछ जो है इंसान अपने हाथों से करता है। इसके बाप को सब कुछ मिलने के बाद भी आज चालीस पैंतालीस साल की उम्र में ऐसा इश्क की फितूर सवार हुआ कि वो अपने बच्चों के फ्यूचर तक के बारे में नहीं सोचा कि मेरे बच्चों का फ्यूचर है, उसका पढ़ाई बंद हो जाएगा अगर मैं उसे पैसा नहीं दूँगा तो। ये सब कुछ सोचे बिना वो चले गए और उनके साथ खुश है। अब पता नहीं भरण पोषण का एप्लीकेशन दिया तो है, कब तक पास होगा, कब तक क्या होगा, वकील दोबारा कब मीटिंग के लिए बुलाएँगे, कुछ समझ नहीं पा रही हूँ। और इधर जो है मुझे वो मिला नहीं था मैरिज सर्टिफिकेट के वो तो उसके लिए भी मतलब बहुत ज़्यादा घूम रही हूँ, अभी भी रोज़ जा रही हूँ एक बार, लेकिन नहीं हो पा रहा है। देखती हूँ अगर मतलब क्या कहाँ तक हो पाता है। और भरण पोषण की एप्लीकेशन की लगाने के बाद भी पता नहीं कितने दिन तक पास होता है, मुझे ये सच में नहीं पता कंफर्म। और जब तक पैसा नहीं मिलने लगेंगे ना तो मेरी परिस्थिति तो ऐसी हो रही है इस टाइम की बस से बदतर है, समझ ही नहीं आता है क्या करूँ। तो दोस्तों आज की वीडियो को यही एंड करती हूँ और मिलती हूँ फिर किसी नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्ते, जय हिंद, खुश रहिए और सबको खुश रखिए।